हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. आज शेयर करने वाली हूँ मैं आपके साथ सूजी के हलवे की रेसिपी, लेकिन जिस तरीके से आज मैं हलवा बनाने वाली हूँ एकदम डिफरेंट तरीका है और बहुत ही इजी तरीके से बनाने वाली हूँ और साथ में ये बहुत ही झटपट से बन के तैयार हो जाता है और बहुत ही टेस्टी लगता है। तो इस तरीके से एक बार मेरे हलवे की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। इसके लिए हम सबसे पहले क्या करेंगे, मैंने एक बाउल ले लिया है, इसमें मैंने एक कटोरी, छोटी कटोरी के करीब मैंने सूजी ले लिया। जो सूजी ली है बिल्कुल बारीक वाली लेना है और अगर आपके पास मोटी सूजी हो तो एक बार उसको मिक्सी जार में चला लीजिएगा, एकदम बारीक हो जाती है, क्योंकि उससे वो जो हलवा बनाएँगे बहुत ही टेस्टी बनता है। अब इसमें मैंने एक कप के करीब दूध डाला है, एक कटोरी सूजी ली थी, एक कप के करीब मैंने दूध डाला है, नॉर्मल टेम्परेचर का दूध डालना है और इस सूजी को उसमें हम इस तरीके से घोल कर और प्लेट से ढक कर रख देंगे और जब तक हम ये सूजी हमारी फूलेगी हम और तैयारियाँ कर लेंगे। तो सबसे पहले बर्तन रख दिया मैंने गर्म होने के लिए और यहाँ पे मैंने एक कटोरी के करीब सूजी ली थी, तो यहाँ पे मैं दो कप के करीब मैं इसमें पानी ऐड कर रही हूँ। तो बड़ा मग लिया था मैंने, उसके करीब मैंने इसमें पानी ऐड कर दिया था और इसमें मैं चीनी डालने वाली हूँ। मीठा आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं, आपको जिस तरीके से मीठा पसंद हो। मैंने ये जिस हिसाब से सूजी ली थी उसी कटोरी के आधा, थोड़े से आधा मैंने चीनी इसमें डाल दी है। अब यहाँ पे थोड़ी सी मैं केसर डाल दूँगी, उससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है और बहुत अच्छा कलर भी आ जाता है। साथ में अब ये चीनी को जब तक हम लो फ्लेम पे अच्छे से उबाल लेंगे तब तक चीनी पूरी तरह से पानी में ना घुल जाए। और इसी में मैंने डाल दिया है दो कुटी हुई इलायची पाउडर, इससे बहुत अच्छा टेस्ट, खुशबू आती है, फ्लेवर भी बहुत अच्छा आता है हलवे में। पानी के साथ मैंने ही डाल दिया, इसे पूरा ही ये पानी में मिक्स हो जाएगा। यहाँ पे देखिए मेरा पानी जो है वो बहुत ही अच्छे से बॉईल हो चुका था, चीनी अच्छे से घुल चुकी थी। तो यहाँ पे इसको भी मैं एक साइड में अलग निकाल के रख दूँगी। अब यहाँ पे मैंने कढ़ाई को ले लिया है, तो इसमें डालने वाली हूँ कम से कम मैं दो चम्मच के करीब घी डालने वाली हूँ। और सबसे पहले जो ड्राई फ्रूट्स हम डालेंगे अपने हलवे में उसको मैं इस तरीके से भून लूँगी। तो यहाँ पे एकदम कलर चेंज हो जाएगा, यहाँ तक भूनना है इनको। तो यहाँ पे मैंने थोड़े से काजू लिए हैं, बादाम लिए हैं और इनको मैं अच्छे से इनका कलर एकदम चेंज ना हो जाए, ये क्रिस्पी ना हो जाए, जब तक इनको घी में भून लेंगे। बस ये अच्छे से भुन चुकी थी। आप और भी ड्राई फ्रूट जो कि आपको अच्छे लगे वो भी आप इसमें यूज कर सकते हैं। तो इस तरीके से मैंने काजू और बादाम को अपने अलग निकाल के रख लिया था। अब इसी में मैं अपनी और घी को ऐड कर दूँगी। तो ये बहुत ही कम घी में और बहुत ही टेस्टी हलवा बन के तैयार होता है। यहाँ पर मैंने एक बड़े चम्मच के करीब भी इसमें घी ऐड कर दिया था। जो सूजी थी मेरी बहुत अच्छे से फूल चुकी थी। एक बार इसको अच्छे से चलाने के बाद मैंने इसमें घी में इसमें डाल दिया है। पूरी सूजी को डाल देंगे, बिल्कुल भी पानी नहीं डालेंगे। जो दूध में हमारी घुली हुई सूजी रखी थी वो डाल दी थी। थोड़ा एक्स्ट्रा दूध ही डालिएगा, इससे ये बिल्कुल थिक नहीं होगी, थोड़ी भीगी सी ही रहेगी।
तो यहाँ पे देखिए अब इसको हमें अच्छे से चलाना है। गैस की फ्लेम को मैं यहाँ पे मैंने मीडियम ही रख लिया था, एकदम तेज़ मत करिएगा, मीडियम रखिएगा। और ये चलाते चलाते थोड़ी टाइट सी हो जाएगी, लेकिन आप इस तरीके से इसको कंटिन्यू चलाते रहिएगा। एकदम जब ये ढंग से भुन जाएगी ना सूजी तो एकदम खिली खिली सी हो जाएगी। तो यहाँ पे देखिए अभी ये यहाँ पे चलाने में बहुत परेशानी होती है क्योंकि एकदम एक थिक सी हो जाती है, टाइट होती है, लेकिन धीरे धीरे जैसे जैसे ये भुनती जाती है एकदम खिली खिली सी हो जाती है। और यहाँ पे देखिए पहले थिक लग रही थी, लेकिन धीरे धीरे जैसे ही चलाते जाएंगे एकदम खिली खिली सी हो जाती है। तो यहाँ पे देखिए थोड़ा थोड़ा इसका कलर चेंज होने लगा है और ये बिल्कुल भी कढ़ाई में नहीं चिपकेगी। आप इस तरीके की नॉन स्टिक कढ़ाई का ही यूज करिएगा आप, या आपके पास जो भी कढ़ाई हो उसको यूज करिएगा। और यहाँ पे देखिए एकदम मेरी सूजी खिली खिली सी हो चुकी है, कलर भी बहुत बढ़िया आ चुका है और खुशबू भी बहुत अच्छी आई। जब इसमें से बहुत अच्छी सी खुशबू आने लगे तो समझ जाइए आपकी सूजी अच्छे से भुन के तैयार हो चुकी है और एकदम खिली खिली सी हो जाती है। अब यहाँ पे सूजी एकदम खिली खिली सी हो रखी थी, तो यहाँ पे जो पानी हमने उबाल के रखा हुआ था वो इसमें हम ऐड कर देंगे और ये एकदम घोल टाइप का बन जाएगा। फिर इसको अच्छे से उबालेंगे और जैसे जैसे उबालती जाएगी एकदम थिकनेस सी आ जाती है। और थोड़ा सा मैं इसको पतला ही रखूँगा, अगर आपको ज़्यादा थिकनेस चाहिए तो इसको थोड़ा और अच्छे से उबाल लीजिएगा। लेकिन ये इस तरीके से ही हम इसको उबालते जाएंगे, चलाते जाएंगे, अच्छे से सूजी इसमें घुल जाएगी। फिर इसको उबलने के लिए रख देंगे। और ये जो हलवा है एकदम रसीला टाइप का बनता है। आप अपने हिसाब से इसका जो थिकनेस है वो अपने हिसाब से रख सकते हैं, आपको कैसे चाहिए। और देखिए ये सूजी का जो घी इसमें ऐड किया था ना वो यहाँ पे ऊपर इस तरीके से आ जाता है। फिर इसको मिक्स कर दीजिए। और इसमें मैंने जो फ्राई ड्राई फ्रूट्स थे वो थोड़े से इसमें ऐड कर दिए थे और थोड़े से मैंने बचा लिए थे। और यहाँ पे देखिए मेरी सूजी बहुत ही अच्छे से उबल के तैयार हो चुकी है। और यहाँ पे ये हलवा है ना बहुत टेस्टी लगता है, एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। और इसमें घी की मात्रा भी बहुत कम लगती है। सिर्फ मैंने जो दो चम्मच ड्राई फ्रूट्स को करने अच्छे से भूनने के लिए लगाए थे और बाकी का एक चम्मच घी में ही पूरा हलवा तैयार हो जाता है। और जब ये हलवा बन के तैयार होता है तो इसमें घी जो है वो ऊपर ही दिखने लगता है। और यकीन मानिए हलवा इतना टेस्टी लगता है, एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा इस रेसिपी को आप। और यहाँ पे देखिए जो मेरा हलवा है वो एकदम परफेक्ट बन के तैयार हो चुका है। और ये ठंडा होने के लिए इसको थोड़ा सा कवर करके आप रख दोगे बीस मिनट के लिए, दस पंद्रह मिनट के लिए, तो ये जो हलवा है एकदम अपनी कंडीशन पे आ जाता है जिस तरीके से आपको चाहिए। तो यहाँ पे मैंने गैस को बंद कर दिया था। एक बार इस तरीके से हम चला लेंगे। और यहाँ पे थोड़ा सा देखिए मैंने हलवा बिल्कुल बन के तैयार है। मैंने इसको एक कटोरे में निकाल लिया था। ऊपर से जो मेरा ड्राई फ्रूट्स था मैंने इस तरीके से इसको डाल दिया था और ये अपने आप ही थिक सा हो जाता है थोड़ी देर ठंडा होने के बाद। और देखिए बहुत ही टेस्टी बना था और देखने में भी बहुत अच्छा लग रहा है। एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा इस हलवे की रेसिपी को। इसको कहेंगे दूध में भीगी हुई soojikahalwa, बहुत ही टेस्टी बनता है। अगर मेरी ये वाली रेसिपी पसंद है मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा आपको मेरे हलवे की रेसिपी कैसी लगी। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में नई वीडियो में, जब तक के लिए बाय।